नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 19 नवंबर 2021 का दिन मित्रों कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। पंचांग के अनुसार देखें मित्रों तो 19 नवंबर को शुक्रवार का दिन है, साथ में कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है और कृतिका नक्षत्र है और चंद्रमा जो है वह वृष राशि पर संचार करेगा। ऐसे में ग्रहों की दिशा का कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां है, क्या खुशखबरियां है, समस्त जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। मित्रों आपसे विनम्र अनुरोध करते हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वही वीडियो के अंत में दो ऐसे उपाय हम आपको बताने वाले हैं। और मित्रों यह शुक्रवार के दो उपाय आपके अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला ला सकते हैं। तो मित्रों सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक करें और माता रानी के केवल सच्चे भक्त ही कमेंट बॉक्स में प्रेम से जय माता दी का जयकारा अवश्य लगाए, ताकि उनके सारे बिगड़े काम पूर्ण बनेंगे। तो मित्रों सबसे पहले तो बात करते हैं कि हमारे गुरुजी के ज्ञान की ओर। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा कि हमारे गुरुजी कहते हैं कि जीवन में कभी भी घमंड नहीं आने देना चाहिए मित्रों, क्योंकि हमारे जीवन में हम जितना घमंड करेंगे उतने ही तेजी से उतने नीचे गिरेंगे। मित्रों हम जो कुछ भी हैं वह हमने आज तक क्या सोचा है, इस बात का परिणाम है। यदि कोई व्यक्ति बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है तो उसे कष्ट ही मिलता है, और यदि कोई व्यक्ति शुद्ध और विचारों के साथ बोलता या काम करता है तो उसकी परछाई भी उसी की तरह हमेशा खुश रहेगी और उसका साथ कभी भी नहीं छोड़ेगी। इसलिए मित्रों आप भी ध्यान रखिएगा कि अपने जीवन में हमेशा सच्चाई और अच्छे विचारों से काम करिएगा और बोलिएगा, तभी मित्रों आपकी आपके जीवन में एक अलग ही छवि बनती हुई नजर आएगी। तो मित्रों गुरु जी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। अब मित्रों बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 19 नवंबर के बारे में। तो आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है मित्रों, जो काम आपको सौंपे जाएंगे उन्हें आप बखूबी निभाना जानते हैं, लेकिन किस तरह से आपको वह काम जल्दी से पूरे करने हैं इस बात का अनुभव आपको प्राप्त होगा। इस कारण तनाव तो महसूस होगा, लेकिन उत्साह भी बना रहेगा और अगले कुछ दिन आपके लिए तकलीफदायक साबित हो सकते हैं। इसलिए काम को पूरे ध्यान से करने की आवश्यकता होगी मित्रों। जिन नए कामों को सीखने की आप कोशिश कर रहे हैं उनसे ही करियर को बेहतर बनाने का मार्ग मिल सकता है और यह मार्ग आपके करियर को उज्जवल बना देगा।
साथ ही मित्रों, करियर में आपके सामने कुछ चुनौतियां भी आएगी जो कि आपको उनको बखूबी सामना करना जानते ही हैं। मित्रों, अपनी उम्र के लोगों के साथ जुड़े रहने की कोशिश करें और अपनी तकलीफों को अन्य लोगों के साथ बिल्कुल भी शेयर ना करें, या हो सके तो थोड़ी बहुत तकलीफें समझने की भी कोशिश करें। जो बीत गया है और जो आने वाला वक्त है, दोनों के बारे में अधिक सोच विचार ना करें मित्रों, क्योंकि अगर आप ज़्यादा सोच विचार करेंगे तो इस वजह से आप ज़्यादा टेंशन में रहेंगे, ज़्यादा चिंता आपके ऊपर हावी रहेगी। जो लोग स्पर्धा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें अधिक मेहनत की ज़रूरत है और मेहनत का फल उन्हें मिलकर ही रहेगा। साथ ही मित्रों, रिलेशनशिप संबंधित बातों में यश मिलेगा और मन के अनुसार बदलाव भी हो सकता है। दिन की शुरुआत में थोड़ी सी चिड़चिड़ाहट और नाराजगी महसूस हो सकती है। आपकी सोच में बदलाव नजर आएगा और समस्याओं को दूर करने की कोशिश करें। भविष्य संबंधित बातें ना सोचें, काम और घर की जिम्मेदारी को ठीक से निभाने की कोशिश करें मित्रों, क्योंकि जब तक आप अपने ऊपर जिम्मेदारियां नहीं लेंगे तब तक आप एक जिम्मेदार व्यक्ति नहीं बन पाएंगे। इसलिए मित्रों, अपने ऊपर जिम्मेदारियां लेना सीखें और आपको निर्णय पर टिके रहने की कोशिश करनी होगी। कुछ लोग आपको प्रेरणा मिल सकती है और खुद को प्रेरित करने का प्रयास भी करेंगे। कठिन कार्यों को अंजाम तक पहुंचा सकते हैं मित्रों, क्योंकि आपकी मेहनत और लगन कठिन से कठिन कार्यों को भी आसानी से पूरी कर पाएगी और करियर संबंधित बातों में आपको यश प्राप्त होगा। जल्दी ही सकारात्मक खबर मिल सकती है और यह सकारात्मक खबर आपके जीवन को बदल कर रख देगी। लव लाइफ और पार्टनर से आपकी क्या अपेक्षाएं हैं उनको स्पष्ट स्वरूप से जानने की कोशिश करें। हीमोग्लोबिन की कमी के कारण थकान और चिड़चिड़ापन थोड़ा बहुत महसूस हो सकता है। और मित्रों, अनेक कार्यों का अंजाम तक पहुंचाना आपके लिए जरूरी है और वक्त की कमी के कारण आप पर तनाव तनाव भी बना रहने वाला है। परिस्थिति के अनुसार अपने बर्ताव और विचारों में लचीलापन लाने की आवश्यकता है। अधिकतर समस्याएं पैसों से जुड़ी होगी, इसलिए मित्रों आर्थिक पक्ष को मजबूत करने की कोशिश करें और युवा व्यक्ति अपने करियर को तय करने के बाद भी खुद को भटका हुआ महसूस करेंगे। तो मित्रों, ऐसा नहीं है, जो तय आपने कर लिया है वही आपके जीवन के लिए बेहतर होगा। इसलिए मित्रों, उसी पर मेहनत करें और कितरों जिस व्यक्ति के लिए आकर्षण महसूस हो रहा है वह आपके लिए सही है या नहीं, इस बात को समझे मित्रों, क्योंकि अगर आप इस बात को समझ नहीं पाएंगे तो मित्रों यह आपके जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी। आकर्षण महसूस होना अलग बात है, लेकिन आपको सही है या गलत ये समझना बहुत ही महत्वपूर्ण रखेगा। मित्रों, किसी न किसी बात में हर बार समझौता करने की वजह से निराशा महसूस हो सकती है। फिलहाल परिस्थिति के साथ समझौता करने की कोशिश करें, तभी आगे चलकर मन चाहे कामों को पूरा कर पाना संभव होगा। क्योंकि मित्रों, जब तक आप परिस्थिति से समझौता नहीं करेंगे तब तक अपने जीवन में आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
क्योंकि मित्रों आपको परिस्थिति से समझौता करने का यह गुण सीखना होगा और जो काम प्राप्त हुआ है उसमें बदलाव करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि यह काम आपके लिए योग्य है। और विवाह संबंधित बातों की चर्चा किसी भी व्यक्ति के साथ इस समय ना करें, क्योंकि अगर आप विवाह संबंधित बातों की चर्चा करेंगे तो मित्रों हो सकता है कि उस चर्चा के बीच में कुछ ऐसी बातें निकल आए जो आपके रिश्तों को कंगाल कर दे। मित्रों आसपास के लोगों को विवादों में मिटाने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है। कायदे संबंधित बातों से बचकर रहने की आवश्यकता है। परिवार के लोगों के साथ घर और प्रॉपर्टी संबंधित विवाद हो सकते हैं, लेकिन यह विवाद किसी आपसी यानी कि आपके परिवार के ही किसी व्यक्ति के द्वारा आसानी से सुलझ सकते हैं। बस आपको थोड़ा समझने की कोशिश करनी होगी। काम से जुड़ी बातों में प्रतिस्पर्धा रुकावट डालने की कोशिश कर सकते हैं, इसलिए चारों तरफ सतर्कता बरतें और किसी भी प्रकार से आपको कोई हानि ना हो इस बात का ध्यान रखिएगा। मित्रों आपको रिलेशनशिप संबंधित निराशा महसूस होगी, लेकिन अपेक्षा के अनुसार पार्टनर जल्द ही मिल सकता है और यह पार्टनर आपके जीवन को, जिंदगी को स्वर्ग बना देगा। आपके जिद्दी और अड़ियल स्वभाव के कारण आपसे लोगों को कुछ तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है। अपनी जिद और अहंकार दोनों को काबू में रखने की आवश्यकता है। मित्रों मन में चिड़चिड़ापन और बेचैनी किस कारण उत्पन्न हो रही थी उसे जानने की कोशिश करें। मित्रों आप अपनी जिंदगी में कभी भी जिद्दी और अड़ियल स्वभाव मत रखिएगा, वरना मित्रों इस स्वभाव से आपको केवल नुकसान ही मिलेगा, अपने जीवन में कभी भी फायदा नहीं मिलेगा। और जिद और अहंकार इन दोनों में बहुत फर्क होता है मित्रों, इसलिए इन दोनों को गुणों को भी आपको सीखने की बहुत आवश्यकता है। व्यापार में अपेक्षा के अनुसार लाभ ना देखने की वजह से काम के लिए थोड़ा नकारात्मक महसूस हो सकता है, इसलिए मित्रों अपनी नजरें टिकाए रखिए, क्योंकि मित्रों समय के साथ सब ठीक होगा। और रिलेशनशिप में छोटे-मोटे तनाव बने रहते हैं, लेकिन पार्टनर आपको खुश रखने की कोशिश भी करेगा और उनकी यह कोशिश सफल भी रहेगी। किसी व्यक्ति पर ज़रूरत से अधिक विश्वास करना और उनको अपने व्यक्तिगत जीवन के बारे में ज़रूरत से अधिक जानकारी देना आपके लिए नुकसान का कारण बन सकता है। कोई व्यक्ति केवल अपने आर्थिक फायदे के लिए आपसे जुड़े रहने की कोशिश कर सकता है, इसलिए मित्रों आपको सतर्क रहना होगा, इस इंसान को पहचानना होगा और काम पर फोकस बढ़ाने की आवश्यकता है। जल्दी ही आपके बड़े अवसर प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन लापरवाही की वजह से आप उन्हें भी खो सकते हैं और पार्टनर से प्राप्त हो रही तकलीफों के कारण आत्मविश्वास बढ़ेगा। मित्रों अपनी जीवन शैली को सुधारने के लिए जीवन में डिसिप्लिन बनाए रखें। लोगों की आपसे बड़ी अपेक्षाएं हैं और उनको पूरा करने की काबिलियत भी आप में है, फिर भी केवल आलस के कारण और क्षमता के अनुसार प्रयास नहीं कर पा रहे हैं, जो कि आपकी सबसे बड़ी गलती है। बैठे बिठाए आपको अपने जीवन में कुछ भी नहीं मिलेगा। मित्रों रियल एस्टेट और मार्केटिंग से जुड़े लोगों को अपने कार्य से संबंधित जानकारी प्राप्त करने की जरूरत है।
और किसी मित्र की सहायता से आपको जीवन में बड़ी प्रगति प्राप्त हो सकती है। यह व्यक्ति आपका शुभ चिंतक है, भले ही वह व्यक्ति हर बात में आपको सहयोग ना दे पाए, लेकिन जरूरत पड़ने पर आप उनसे मदद मांग सकते हैं और मदद मांगने में वह कभी भी आपको ना नहीं करेंगे। साथ ही मित्रों, मीडिया से जुड़े लोगों को प्रसिद्धि प्राप्त होने की संभावना है। अचानक से आपके लिए कुछ मार्ग भी खुलेंगे जो कि आपकी सफलता के होंगे और नींद ठीक से ना होने की वजह से एसिडिटी और अपच की तकलीफ हो सकती है। आप जीवन में खुद के प्रयत्नों से ही प्रगति प्राप्त कर पाएंगे। पैसों की आवक अचानक से बढ़ती हुई नजर आ रही है और जितनी तकलीफों से आप अभी तक गुजरे हैं उनकी वजह से व्यक्तित्व में बदलाव आ सकते हैं। तो चलिए अब मित्रों बात करते हैं शुक्रवार के उन दो उपायों के बारे में। तो मित्रों, अगर आपके घर में पति पत्नी में तनाव रहता है तो मित्रों आप शुक्रवार के दिन एक ऐसा उपाय देने वाले हैं जिससे यह तनाव और झगड़े दूर हो जाएंगे। तो मित्रों, शुक्रवार के दिन अपने शयन कक्ष में, यानी कि जहां आप सोते हैं, उसमें प्रेमी पक्षी जोड़े की तस्वीर लगाएं। जो पक्षी जोड़े में रहते हैं यानी कि प्रेमी रहते हैं, उन्हें शयन कक्ष में एक पक्षी प्रेमी जोड़े की तस्वीर लगाना चाहिए। साथ ही मित्रों, अगर आपके काम में अवरोध आ रहा है तो शुक्रवार के दिन काली चींटियों को शक्कर डालें। इससे मित्रों आपके जो भी अवरोध है वह दूर हो जाएंगे। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति जो है वह यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही मित्रों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वो पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी अभी जुड़ जाइएगा। और मित्रों, कमेंट बॉक्स में माता रानी के सच्चे भक्त प्रेम से जय माता दी का जयकारा अवश्य लगाइएगा।